नमस्कार दोस्तों, टेक्नोलॉजी गाइड में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे M P G two set top box में मैनुअली ट्रांसपोंडर और सिंबल रेट कैसे ऐड करते हैं, सेट टॉप बॉक्स को मैनुअली स्कैन करके चैनल को कैसे सेव किया जाता है और उसके साथ साथ हम ऑटो स्कैन करना भी देखेंगे। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आप स्क्रीन पे जो सेट टॉप बॉक्स देख रहे हैं ये एक M P G two normal set top box है और इस बॉक्स के पीछे देखिए एल एन बी इन और एल एन बी आउट है और एक छोटा सा स्पीकर लगा के आप ऑडियो को भी सुन सकते हैं। इसमें एम्पलीफायर भी है। सबसे पहले मैं dish एंटीना से आया हुआ केबल वायर को सेट टॉप बॉक्स के एल एन बी इन में कनेक्ट कर देता हूँ। अब सेट टॉप बॉक्स के ऑडियो वीडियो कनेक्टर से टीवी के ऑडियो वीडियो कनेक्टर के साथ जोड़ेंगे। इस कनेक्टर को जोड़ने के समय एक बात ध्यान में रखिएगा, सेट टॉप बॉक्स में और टीवी के जो ए वी इन है वहाँ पे देखिएगा तीन कलर है। एक है येलो कलर, तो येलो कलर को हम येलो कलर के सेट टॉप बॉक्स का जो पिन है और टीवी का जो पिन है इसके साथ जोड़ेंगे, और जो रेड कलर का है वो सेट टॉप बॉक्स के रेड कलर में जोड़ेंगे और जो वाइट कलर है वो सेट टॉप बॉक्स के वाइट कलर के साथ जोड़ेंगे। तो टीवी में भी तीन कलर और सेट टॉप बॉक्स में भी तीन कलर आपस में हम सेम टू सेम जोड़ देंगे। तो देखिए टीवी और सेट टॉप बॉक्स दोनों ही ऑन हो गया है और यहाँ पे आप मेनू देख सकते हैं और मेनू में सबसे पहले
प्रोग्राम सेटअप में जाएंगे।
और यहाँ पे ऐड न्यू प्रोग्राम में जाएंगे। अब मैं सबसे पहले आपको ए बी एस टू का जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी डाल के दिखाऊंगा। देखिए एल एन बी फ्रीक्वेंसी जो है one zero six double zero ये दोनों में ही रहेगा और फर्स्ट ट्रांसपोंडर है ए बी एस का Double one seven three two और सिंबल रेट है double four double four triple zero. और उसके बाद पोलराइजेशन जो है वो हॉरिजॉन्टल और बाईस के ऑन। और उसके बाद सर्च करने पर ये चैनल दोस्तों आ गया। आप दूसरी फ्रीक्वेंसी डालूंगा, दूसरी फ्रीक्वेंसी है double one seven nine two और बाकी सब सेम रहेगा। और उसके बाद तीसरी फ्रीक्वेंसी मैं डालूंगा double one eight five six, तो ये और उसके बाद ये सब सेम रहेगा, पोलराइजेशन और हॉरिजॉन्टल ये सब सेम रहेगा, सिंबल रेट भी सेम रहेगा देखिए। और चौथा जो फ्रीक्वेंसी है double one nine double one और बाकी सब सेम रहेगा। इस पे भी, इस ट्रांसपोंडर भी पिक्चर आ गया। तो ये ये जो चार ट्रांसपोंडर है ये ABS का ट्रांसपोंडर है। और और एक ट्रांसपोंडर है जिसका बहुत ही वीक सिग्नल है, जिसका ट्रांसपोंडर फ्रीक्वेंसी है one two five two four और सिंबल रेट है three zero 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 zero. तो इसमें मेरा सिग्नल नहीं आया, ये बहुत ही वीक सिग्नल है इसका। एंटीना को एडजस्ट करने पर ये सिग्नल आ जाता है। तो देखिए मेरा जो चैनल है ABS पे ये आ गया है। तो अभी हमने देखा M P G two set top box में ट्रांसपोंडर और सिंबल रेट ऐड करके कैसे आप मैनुअल Tune कर सकते हैं। और अभी हम देखेंगे Auto Tune कैसे करते हैं। उसके लिए सबसे पहले मेनू बटन प्रेस करके प्रोग्राम सेटअप में जाना है और उसके बाद देखिए यहाँ पे नीचे ऑटो स्कैन का जो ऑप्शन है वहाँ पे हम ओके करेंगे। और उसके बाद देखिए यहाँ पे L N B frequency one zero six double zero दोनों में ही डालना है और स्कैन मोड free और बाईस के को ऑन करके ओके प्रेस करने पर Auto Tune स्टार्ट हो जाएगा। इस तरह से आप Auto Tune कर सकते हैं। कभी कभी Auto Tune से सभी ट्रांसपोंडर सेव नहीं होता है, इसलिए मैनुअल Tune करना ज़रूरी हो जाता है। को मैं ABS का ट्यूनिंग दिखाया। तो आप इस तरह से dd free dish का ट्रांसपोंडर और सिंबल रेट एंटर करके dd free dish का चैनल भी आप Tune कर सकते हैं। आप अपने स्क्रीन पे सेट टॉप बॉक्स के कुछ जो मेनू में फीचर फीचर्स है वो फीचर्स दे, देखिए। ओ एस डी है, ओ एस डी का कलर आप चेंज करते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारे कलर दिया हुआ है ओ एस डी में। उसके बाद देखिए यहाँ पे गेम है, आप गेम खेल सकते हैं।
तो दोस्तों अभी हमने देखा कि आप सेट टॉप बॉक्स में मैनुअल Tune कैसे कर सकते हैं और ऑटो Tune कैसे कर सकते हैं, उसका प्रोसेस मैंने आपको दिखाया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर और कोई जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही। आप सब अच्छे रहिए। नमस्कार।